सलाद बनाने की बात हो और खीरे का नाम ना आए तो ऐसा हो ही नहीं सकता। साथ ही इसकी सब्जी भी बड़े चाव के साथ खाई जाती है। इसके अलावा कई अन्य खाद्य पदार्थों में भी इसका उपयोग किया जाता है। इसमें कई औषधीय गुण भी पाए जाते हैं, जिस कारण इसका इस्तेमाल स्वास्थ्य संबंधी कई समस्याओं के बचाव में किया जाता है। हेलो दोस्तों, मैं हूं आर्यन और आप देख रहे हैं Herbal24। आज हम बात करने जा रहे हैं गर्मियों में खीरा खाने के फायदों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, हाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन यानी शरीर में पानी की कमी होना। डिहाइड्रेशन के कारण सिरदर्द, यूरिन से जुड़ी समस्या, मांसपेशियों में ऐंठन आदि का सामना करना पड़ सकता है। वहीं खीरे का सेवन करने से आप इन समस्याओं से बच सकते हैं और इससे होने वाली जटिलताओं को कम करने में आपको मदद मिल सकती है। दरअसल ककड़ी के फायदों से जुड़ी एक शोध में पता किया गया है कि 95% पानी की मात्रा पाई जाती है, जिस वजह से इसका सेवन शरीर को हाइड्रेट करने में आपकी मदद कर सकता है। नंबर 2, त्वचा के लिए खीरा। खीरे का उपयोग सेहत के साथ ही त्वचा के लिए भी फायदेमंद हो सकता है। कई लोग खीरे का फेस पैक बनाकर त्वचा में लगाते हैं। खीरे के हाइड्रेटिंग और कूलिंग गुण के कारण यह त्वचा के लिए बहुत ही फायदेमंद हो सकता है। वहीं विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट गुणों के कारण इसका इस्तेमाल एक्जिमा, त्वचा की सूजन, त्वचा से जुड़ी समस्या, सोयासिस, त्वचा में होने वाले लाल चकत्तों के कारण खुजली और पपड़ी, एंटी एंक्ले गुण मुहासों की समस्या से आपको मदद मिल सकती है। नंबर 3, बालों के लिए खीरा। खीरा खाने के फायदे कई हैं। यह सिर्फ सेहत और त्वचा के लिए लाभदायक नहीं है, बल्कि इससे बालों को स्वस्थ रखने के लिए भी बहुत सारे लाभ मिल सकते हैं। दरअसल इससे जुड़े एक शोध में जिक्र किया गया है कि खीरे में सिलिकॉन और सल्फर उच्च मात्रा में पाया जाता है। ये दोनों पोषक तत्व बालों को विकास करने में मदद कर सकता है। नंबर 4, वजन कम करने के लिए खीरा। मोटापे की समस्या को नियंत्रित करने के लिए आप खीरे का सेवन कर सकते हैं। दरअसल 100 ग्राम खीरे में सिर्फ 15 कैलोरी होती है, जो पानी की मात्रा को अधिक कर सकता है और कैलोरी और पानी की अच्छी मात्रा के कारण खीरा वजन के लिए भी बहुत ही लाभकारी हो सकता है। इस आधार पर खीरा खाने के फायदे में बढ़ते वजन को नियंत्रित करना शामिल हो सकता है। नंबर 5, एंटीऑक्सीडेंट गुणों में भरपूर। खीरे में एंटीऑक्सीडेंट गुण भी पाया जाता है, जो शरीर के लिए कई तरह की फायदेमंद चीजों के लिए साबित हो सकता है। एंटीऑक्सीडेंट शरीर के लिए आवश्यक तत्व होता है। यह शरीर की फ्री रेडिकल और प्रभाव को कम करने में आपकी मदद कर सकता है। साथ ही यह ऑक्सीडेंट स्ट्रेस को कम करने में आपकी मदद कर सकता है, जैसे एजिंग, किडनी रोग व हृदय रोग के जोखिम को कम कर सकता है। चलिए अब हम जानते हैं खीरे के उपयोग के बारे में। वैसे तो सभी को मालूम है कि रसोई में खीरे का उपयोग किस प्रकार किया जाता है, फिर भी हम यह खीरे को कुछ खास तरीके से आपको बताएंगे। खीरे को धोकर फिर छिलका निकालने के बाद सीधा खा सकते हैं। ज़्यादातर इसका उपयोग सलाद के रूप में किया जाता है। कई स्थानों पर खीरे का अचार बड़े चाव के साथ खाया जाता है, तो इसके अचार को भी बना सकते हैं। इसके उपयोग सब्जी बनाने में भी किया जा सकता है। दक्षिण भारत में खीरे का उपयोग सांभर, डोसा में बनाने के लिए किया जाता है। खीरे का जूस निकालकर भी पिया जा सकता है। सैंडविच में खीरे की स्लाइस इस्तेमाल की जाती है। लोगों को लंच में खीरे का रायता भी बहुत ही पसंद होता है। खीरे का सूप भी बनाया जाता है। खीरे के रस को चेहरे पर भी लगाया जाता है। तो जैसा कि आपने देखा खीरे के उपयोग और खीरे के फायदों के बारे में, तो इसको अपने डेली रूटीन में फॉलो करें और ऐसे ही टिप्स और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।